बॉलिवुट की ड्रामा कुईन राखी सावंत के निशाने पर जब कोई आ जाए तो उसे भगवान ही बचाए अभी फिलाल राखी के निशाने पर हैं सनी लियोन राखी सनी लियोन के बारे में कुछ भी कहने का एक भी मौका नहीं छोड़ती आये दिन राखी सावंत अभिनेतरी सनी लियोन के बारे में कुछ न कुछ कमेन जरूर करती हैं इंदुस्तान की जनता ने पॉंट सार को बगवान बना दिया है राकी की सरकत से लोग अटकले लगाने लगे हैं कि आखिर क्या वज़ा है कि राकी सनी के पीछे पड़ी है एक और जहां वालिवुड के फेमस स्टार सनी की तारीफ करते नहीं थकते वहीं राकी का सनी से 36 का आकड़ा क्यों? क्या वज़े है कि राकी सनी लियोन के बारे में कुछ भी कहने का एक भी मौका नहीं छोड़ती? अगर दोनों के प्रोफेशन की बात करें तो बॉलिवुड में कदम रखने से पहले सनी पोर्न स्टार रही है जबकि राकी पॉलिवुड में आईटम गर्ल के नाम से मश्चूर रही है दोनों के प्रोफेशन में काफी डिफरेंस है फिर राकी सनी को अपना कॉम्पेटीटर क्यों मानती है? ऐसा भी नहीं है कि सनी ने अब तक जितनी फिल्मे की हैं वो राकी को रेपलेस करके पाई है इसका जवाब तो राकी ही दे सकती है फिलाल एक इंटर्विव में राकी ने कहा कि सनी लेओन इतने छोटे छोटे कपड़े पहनती है तो उन्हें भगवान की तरह और जब हम करते हैं तो हमें पब्लिक हो या न्यूस चैनल से गालियां मिलती है हम इंडियन हैं, हम कितने भी मौडन बन जाएं लेकिन हमारी लक्षमन रेखा खिंची जाती है कि ये मत करना, वो मत करना सनी को इतनी फिल्में इतने वीडियो मिले, फिर भी वो दिल्ली में पोल डांस करके गई भगवान ने अगर सुधरने का एक मौका दिया है, तो वो फिर से ये सब क्यों कर रही है मैं उसकी मा नहीं हूँ, उसे जज नहीं कर रही, लेकिन मैं अपने देश की लड़कियों को सेफ करना चाहती हूँ क्योंकि आजकल हर लड़की ऐसे ही कपड़े उतार रही है क्या बात है राखी, आप तो मस्त ड्रामा करती है खेर हम तो बूली गए, आप तो ड्रामे में पिएच्डी पास है बाकई में आपको देश की लड़कियों की इतनी फिक्र हो रही है और अगर हाँ, तो सबसे पहले आप अपनी फिक्र कर लें क्या पता फिर सारी लड़कियां आपको फालो करने लगें